मैं इन्हीं में से स्टडी करती हूँ, इन्हीं में से टारगेट निकालती हूँ, स्टॉप लॉस देखती हूँ और स्टॉप लॉस हिट होता है तो हिट कर देती हूँ। साथ में डिसिप्लिन बट नेचुरल इंपॉर्टेंट है ही, बिकॉज सिस्टम जो बोलता है वही हम करते हैं। अब ऐसा नहीं है कि मैं बाकी नहीं यूज़ करती हूँ, कभी आरएसआई के कॉम्बिनेशन के साथ में एडीएक्स यूज़ हो जाता है, कभी मनी फ्लो हो जाता है। हेलो फ्रेंड्स, इस video में मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ कि जो ऑसिलेटर्स और indicators मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, जैसे से फॉर एग्जांपल आरएसआई। आरएसआई हमेशा हमेशा मेरे चार्ट्स में 99% टाइम्स आपको दिखेगा ही दिखेगा। और उसके बाद सेकेंड नंबर पे एमएसीडी और सुपर ट्रेंड। अब ऐसा नहीं है कि मैं बाकी नहीं यूज़ करती हूँ, कभी आरएसआई के कॉम्बिनेशन के साथ में एडीएक्स यूज़ हो जाता है, कभी मनी फ्लो हो जाता है, कभी मूविंग एवरेज यूज़ हो जाता है। तो फिक्स करके कुछ नहीं है, it depends on market scenario, it depends on the script कि हम कौन सी स्क्रिप्ट देख रहे हैं, वो स्क्रिप्ट कितनी वॉलेटाइल है। बिकॉज अगर साइडवेज मार्केट हुआ तो कोई भी indicator हो या ऑसिलेटर्स, वो साइडवेज आपको दिखा देगा। अल्टीमेटली हमें क्या चाहिए कि ट्रेंड और ट्रेंड की कंटिन्यूटी। तो जब हम ट्रेंड की कंटिन्यूटी देखते हैं तो उसमें हमें मिल जाता है जब हम दो तीन कॉम्बिनेशन लेते हैं, और रिवर्सल्स में भी बहुत हेल्प करता है जब हम कॉम्बिनेशन लेते हैं। तो अभी उसमें से कोई एक लैगिंग indicator हो जाता है, बट जो लैगिंग होता है वो हमें थोड़ा बहुत होल्डिंग पावर दे देता है कि हाँ भाई खड़े रहो। तो ऐसा ही कुछ मैं आपको एग्जाम्पल्स दिखा रही हूँ जो मैं trading में जनरली यूज़ करती हूँ। और अल्टीमेटली सच तो यही है कि जब तक प्राइस एक्शन ना बोले तब तक हम एक्शन नहीं ले सकते। तो एक्शन कौन बोलता है? प्राइस। कट कौन बोलता है? प्राइस। तो प्राइस में ही एक्शन है, प्राइस में ही कट है, तभी हम एक्शन लेते हैं, तभी हम कट करते हैं। तो हर तरह से प्राइस ही सबसे ऊपर है। हमेशा से जब मैं रिंग में थी तब से ये सुनती आई हूँ, भाव भगवान है। अपने दादाजी से, पापा से, मम्मी से, सबसे यही सुनती आई हूँ कि भाव भगवान है। और आज भी वही देख रही हूँ, जब भी मैं सुनती हूँ प्राइस एक्शन, प्राइस एक्शन, वही सुनती हूँ। तो याद रखिएगा, प्राइस पे ही एक्शन और प्राइस पे ही कट, इस तरह से हम ट्रेड लेते हैं। Indicators, ऑसिलेटर्स आर सपोर्टिव, ये मैं हर video में बोलती हूँ और यहाँ भी बोल रही हूँ, हर सेशन में बोलती हूँ। फ्रेंड्स, एक और चीज़, आप लोग की रिक्वेस्ट आती है, आप लोग की डिमांड आती है, उस पर मैं आप लोग के लिए video बनाती हूँ।
नॉलेजेबल video बनाती हूँ। जिस टॉपिक पे आप मुझसे डिमांड करोगे मैं कोशिश करूँगी उस टॉपिक की नॉलेजेबल video आपको बना के दूँ based on charts and options. मैं चाहती हूँ कि मैं आपको जितनी नॉलेज दे सकूँ दे दूँ। तो आप भी नीचे कमेंट्स में मेंशन कीजिए कि आपको किस टॉपिक पर मुझसे नॉलेज चाहिए, और ऑफ कोर्स लाइक करोगे तो मुझे भी पता तो चलेगा कि आपको कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है, जिसमें ज़्यादा लाइक्स आएंगे। बट नेचुरली मुझे लगेगा कि हाँ ये चीज़ पब्लिक को पसंद है, और फिर उसके हिसाब से मैं भी उसमें और एडवांस टॉपिक्स लेके आके आपको बना के दूंगी videos which will be helpful for your trading. तो उसके साथ एक और चीज़, कोई भी trading विदाउट स्टॉप लॉस मत करिए, अपनी कैपेसिटी के अंदर काम कीजिए और ओवर trading मत कीजिए। अपनी नॉलेज पे भरोसा करोगे तो सीखोगे, और अपनी मिस्टेक से सीखिए और आगे बढ़िए। एंड नॉलेज ही सबकी नैया पार लगाती है। साथ में डिसिप्लिन बट नेचुरल इम्पॉर्टेंट है ही, because system जो बोलता है वही हम करते हैं। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं कि भाई आपने मुझसे पूछा कि ऐसा है, मैं किससे पूछने जाऊं, तो मुझे तो यही पूछना पड़ेगा ना चार्ट से। तो चार्ट मुझे हेल्प करते हैं, मैं इन्हीं में से स्टडी करती हूँ, इन्हीं में से टारगेट निकालती हूँ, स्टॉप लॉस देखती हूँ, और स्टॉप लॉस हिट होता है तो हिट कर देती हूँ, वहाँ पे नो इमोशंस। तो चलिए अब मैं अपने indicator के तो दिखाई रही हूँ, लेकिन मैंने ये क्यों बोला, because ये भी मेरा एक फेवरेट टॉपिक है कि डिसिप्लिन और trading दोनों को कैसे किया जाए। खाली indicator और ऑसिलेटर ही फेवरेट नहीं होते हैं, trading स्टाइल भी फेवरेट होनी ज़रूरी है। तो चलिए अब मैं आपको चार्ट पे दिखाती हूँ कि मैं कैसे देखती हूँ आरएसआई, एमएसीडी और सुपर ट्रेंड।
सभी लोगों के रिक्वेस्ट के बाद Jyoti Mam फाइनली रेडी है to conduct a mentorship program for all the candidates who been watching and learning from her videos. ये मेंटरशिप प्रोग्राम में हम प्रॉफिट मेकिंग trading सेटअप्स के बारे में डिस्कस करेंगे और उन्हें साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करेंगे। ये एक बहुत ही डिटेल प्रोग्राम है, इसलिए आप इसके बारे में और जानने के लिए दिए गए लिंक पे जा सकते हैं और जान सकते हैं कि हम क्या-क्या चीज कवर करेंगे। So hurry up guys before someone else grabs your seat.
सबसे पहले मैं सबका फेवरेट बैंक निफ्टी का चार्ट उठाती हूँ। जनरली मैं सुपर ट्रेंड टेन बाई थ्री अगर यूज़ कर रही हूँ तो टेन जो कि एटीआर है, और इस पर मैंने video भी बनाया हुआ है, और थ्री जो है उसका मल्टीप्लायर है, और ये डिफ़ॉल्ट पैरामीटर है। इसको मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह से यूज़ करती हूँ। जैसे ही प्राइस इसके नीचे आता है या वहाँ पर मुझे क्या दिख रहा है। लेट्स स्टार्ट, मैं इसे कैसे देखती हूँ। अभी लेट अस से यहाँ पे मुझे सबसे पहले डाइवर्जेंस मिला, prices is making higher high, RSI is not making higher high. Okay, तो मेरा पहला स्टेप यहाँ से स्टार्ट होता है। क्या इंडिकेशन आ रहा है कि यहाँ पर बाइंग तो नहीं बनती है। अगर शॉर्ट नहीं कर सकती हूँ क्योंकि प्राइस एक्शन ने साथ नहीं दिया, तो मैं एटलीस्ट बाइंग तो नहीं करूँगी। उसके बाद यहीं पे अगर मैं देखूँ तो मुझे एमएसीडी ने भी नेगेटिव क्रॉसओवर दे दिया। जो ब्लू लाइन है वो है एमएसीडी लाइन और जो रेड लाइन है वो है मूविंग एवरेज लाइन। तो ये जो एमएसीडी लाइन का जो नेगेटिव क्रॉसओवर होता है वो ये बताता है कि यहाँ पे परचेज नहीं करना है, अगर आप शॉर्ट करना चाहो तो कर सकते हो। तो ये भी एक सिग्नल मिल गया, ये भी एक सिग्नल मिल गया। तो इसके बेस पे अगर मुझे ओपन हाई जैसा कुछ भी मिल जाता है तो मैं शॉर्ट कर सकती हूँ, जो कि मुझे मिला सेकेंड जनवरी को, जो यहाँ पे दिख रहा है। अगर यहाँ देखा जाए, और मैं इस कैंडल्स भी थोड़े बड़े कर देती हूँ जिससे क्लैरिटी आ जाए। तो यहाँ पर अगर हम देखें 48195 ओपन है और हाई है 48223, अप्रॉक्सीमेटली करीब 30 पॉइंट का फ़र्क है। बैंक निफ्टी में 30 पॉइंट का फ़र्क ओपन हाई में कोई बहुत बड़ी वैल्यू नहीं रखता है, तो I can say open and high almost near by. सब नेगेटिव डाइवर्जेंस वगैरह सबके साथ में, with negative crossover, with histogram, all on down side red colour, ये सब मिल गया। अब यहाँ पे आके ये दो दिन तो मुझे नेगेटिव दिया, उसके बाद गैप डाउन ओपन लो। अभी गैप डाउन ओपन लो में मुझे सब कुछ नेगेटिव इंडिकेशन मिल रहा है, पॉजिटिव इंडिकेशन नहीं मिल रहा। तो मैं क्या करूँगी, ऐसी सिचुएशन में मैं बाय नहीं करूँगी, जो शॉर्ट है उसको बुक कर लूँगी। वाई? बिकॉज सुपर ट्रेंड भी ऑलमोस्ट सपोर्ट के पास में है, बट आरएसआई और एमएसीडी मुझे सपोर्ट नहीं दिखा रहे, या मतलब मुझे पॉजिटिव ट्रेंड नहीं दिखा रहे। तो for me it is not a buy, it can be a sell on rise. एक और उसका रीज़न है, जब मैं वीकली में देखती हूँ तो यहाँ पर अगर हम देखें तो कंटिन्यू फॉल आ रहा है। ऐसी सिचुएशन में मैं बाय तो नहीं कर सकती, आई विल वेट. ज़रूरी नहीं है कि मुझे रोज़ ट्रेड मिले, लेकिन जब मिलेगा तो होना चाहिए वो मेरा। इस तरह से ये मैंने देख लिया। अब इसके बाद जैसे ही ये सुपर ट्रेंड इसके नीचे Red colour, red line of super trend ऊपर और ग्रीन नीचे, मींस सपोर्ट टूट गया। अब सपोर्ट भी टूट गया, क्रॉसओवर भी आ गया, सब नीचे जा रहा है, तो I can go short whenever I get. अब इसमें जो मेरा फेवरेट पैटर्न और स्टाइल है वो मैं आप लोग से ज़रूर डिस्कस करूंगी। अब हमने क्या देखा, यहाँ से मार्केट ऊपर जा रहा है, ओके, लेकिन एमएसीडी और आरएसआई मुझे डाउन ट्रेंड दिखा रहा है। I will go to a lower time frame, that is hourly. और अवरली में क्या दिख रहा है, अवरली में मुझे कहीं पे भी कॉन्फिडेंस नहीं दिखाई दे रहा। डेट भी देख लीजिए, डेट यहाँ पर है टेन जनवरी और ये है सिक्सटीन जनवरी। अगर मैं अवरली में जाती हूँ तो क्या अवरली में कहीं पर भी मुझे एमएसीडी ऊपर नहीं दिख रहा है, आरएसआई फिफ्टी के ऊपर नहीं है, थोड़ा सा हल्का सा पॉजिटिव डाइवर्जेंस दे रहा है बट उतना मज़ा नहीं आ रहा है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक कॉम्बिनेशन यूज़ करूँगी जिससे मैं हमेशा तो नहीं बच सकती, लेकिन कभी-कभी मैं फेक ब्रेकआउट से बच सकती हूँ। वो क्या है कि अभी ये ऊपर आ गया तो अवरली मुझे दिखा रहा है कि बाय आ गया, सब सुपर ट्रेंड ऊपर, आरएसआई ऊपर, ये ऊपर। और डेली में ये डेट अगर है पंद्रह तारीख, तो डेली में पंद्रह सोलह तारीख क्या दिखा रहा है, डेली में पंद्रह तारीख और ये सोलह तारीख, अभी तक ये थोड़ा बाय दिखा रहा है, लेकिन जैसे ये यहाँ पर आता है इतना बड़ा गैप है, मुझे यहाँ पे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? ये डेट तो आ गई, लेकिन जो सबसे बड़ा जो मेरा कॉन्फिडेंस हिला रहा है, you can see कि ये दोनों के बीच में गैप है और एक भी हिस्टोग्राम अभी तक ग्रीन नहीं हुआ है। प्लस आरएसआई जो है, आरएसआई ने भी हाई क्रॉस नहीं किया है। कौन सा हाई? ये वाला हाई क्रॉस नहीं किया है। प्राइस ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन आरएसआई ने क्रॉस नहीं किया है। और जनरली मैंने क्या देखा है कि जब भी प्राइस न्यू हाई बनाता है तो आरएसआई पहले न्यू हाई बनाएगा, बाद में प्राइस बनाता है। लेकिन प्राइस ने हाई बना दिया और आरएसआई ने हाई नहीं बनाया। सबसे बड़ी बात, मैं ट्रेड क्या कर रही हूँ, bank Nifty. I have to be extra cautious. Bank Nifty में मैंने देखा है पाँच सौ हज़ार पॉइंट तो ऐसे निकल जाते हैं, प्लस ऊपर की तरफ भी नीचे की तरफ भी। तो ये देखते हुए अब मैं वापस अवरली में आती हूँ, तो क्या देखती हूँ कि दूसरे दिन जब ये नीचे आया, आरएसआई तो नीचे आई आई, एमएसीडी भी नीचे है, सब नीचे है, प्राइस नीचे आया, ऊपर गया। रेजिस्टेंस कहाँ लिया? सुपर ट्रेंड पे ये रेजिस्टेंस लिया और इसके ऊपर गया था, क्लोज किया नहीं किया। अब ओपनिंग हुई और सीधा नीचे आया एंड एमएसीडी ग्रीन था, सब था, बट जो मेरा फेवरेट पैटर्न है वो ये है कि एमएसीडी जो ज़ीरो लाइन के नीचे है वो है नेगेटिव और ज़ीरो लाइन के ऊपर है तो पॉजिटिव। इसने नेगेटिव में जब वो नेगेटिव क्रॉसओवर देता है तो फॉल शार्प होती है। यस, नेगेटिव में नेगेटिव क्रॉसओवर देता है तो फॉल शार्प होती है और आरएसआई भी थर्टी के नीचे गया, प्लस एमएसीडी ने भी नेगेटिव में नेगेटिव क्रॉसओवर दिया तो सीधा शार्प फॉल जो कि कंटिन्यू चल रही है। और कितने पॉइंट्स की है, कम पॉइंट्स की नहीं है। अगर मैं यहाँ से यहाँ तक देखती हूँ तो it's approximately 1500 points in Bank Nifty, which is not a small deal. और कितने दिन में, ये है 20 जनवरी, सैटरडे को मार्केट चालू था इस बार 20 जनवरी को, और ये है 24 जनवरी, मतलब 20 22 की छुट्टी थी, 23 24 25 कंटिन्यू मार्केट डाउन ट्रेंड में। और ये नेगेटिव पे नेगेटिव क्रॉसओवर दिए जा रहा है, देखिए नेगेटिव में नेगेटिव क्रॉसओवर दे रहा है। तो ये जो चीज़ है नेगेटिव में नेगेटिव क्रॉसओवर, पॉजिटिव में पॉजिटिव क्रॉसओवर। अब मैं आपको पॉजिटिव में पॉजिटिव क्रॉसओवर का भी एग्जाम्पल दिखाती हूँ। तो देखिए कि फिर मूव जो होती है ना वो कितनी शार्प होती है। अब ये देखिए, मैं बैंक निफ्टी में ही आपको दिखा रही हूँ, पॉजिटिव में पॉजिटिव क्रॉसओवर, इसको मैं आपको बड़ा करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, पॉजिटिव में positive crossover, blue line orange line को कट करके ऊपर जा रही है, हिस्टोग्राम नीचे है, बाद में हिस्टोग्राम तो ऊपर आ गए, ऊपर जीरो लाइन के ऊपर यानी पॉजिटिव रेंज, पॉजिटिव में पॉजिटिव क्रॉसओवर देना शार्प अपमूव दे सकता है। तो ये देखिए, ये जो पॉजिटिव में पॉजिटिव है, इसके साथ अगर मैं चलूं तो ये मूवमेंट देखिए कितना स्पीडी मूवमेंट मिला है मुझे। मिलने को यहाँ भी मिलता है, ये भी गलत नहीं है, पॉजिटिव क्रॉसओवर सब ऊपर, लेकिन ये मूव और ये move, see the gaps which I am getting, जो स्पीड मुझे मिलती है उसका कोई मुकाबला नहीं है। तो पॉजिटिव में पॉजिटिव और नेगेटिव में नेगेटिव, ये जो मिलती है ना, ये बहुत क्लास चीज़ होती है। और ये चीज़ अगर कभी कोई स्टॉक में मिल जाती है, खास करके कोई मल्टी और ब्रेकआउट टाइप का स्टॉक है या कोई स्टॉक भाग रहा है, उसमें अच्छा खासा ब्रेकआउट है, तो और भी मज़ा आता है। मैं आपको एक दो एग्जाम्पल दिखाती हूँ। तो ये रहा मेरा एग्जाम्पल आईआरएफसी, पॉजिटिव में पॉजिटिव क्रॉसओवर, उसके साथ RSI above 70, price above See the gaps which I am getting, movement देखिए, गैप्स देखिए। ये जो मूवमेंट है, ऐसा मूवमेंट जल्दी मिलता है। तो ये मूवमेंट जब भी आता है ट्रैक कीजिए। और मैं ये नहीं कहती हूँ कि डायरेक्टली एफओ में काम कीजिए, एक आध शेयर क्वांटिटी दो पाँच क्वांटिटी करके देखिए और फिर उसे देखिए कि वो कैसा वर्क करता है, फिर क्वांटिटी बढ़ाइए और ऐसे करते आगे बढ़िए। बट कभी भी ऐसा जो चीज़ आता है उसे इग्नोर मत कीजिए। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक जो मुझसे पूछा गया कि मेरे फेवरेट indicators कौन से हैं और क्यों है, तो वो मैंने कवर किए हैं। But never trade without a stop loss. सब कुछ मेरे अकॉर्डिंग है, बट फिर भी मुझे नहीं पता कि मार्केट में नेक्स्ट मोमेंट क्या हो सकता है, इसलिए स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी है। Thank you.